हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आप सभी का class 10th का जो मैथ है वो आप सभी के लिए एक न्यू बैच स्टार्ट कर दिया गया है, जिसमें आपका जो सेशन है 2023-2024 है। फ्रेंड्स, आप सभी के 2024 में जो बोर्ड का एग्ज़ाम होने वाला है उसमें त्रिकोणमिति से 10 नंबर का सवाल आता है। फ्रेंड्स, आप सभी को बता दें कि आपको सभी चैप्टर को प्रश्नावली आपको हल कराएंगे, जिससे आप बोर्ड के एग्ज़ाम में अच्छे नंबर प्राप्त कर सकें। फ्रेंड्स देखिए, यहाँ आपको पी वाई क्यू क्वेश्चन भी साथ में बताते रहेंगे कि कौन सा क्वेश्चन आपके प्रीवियस ईयर में पूछे जा चुके हैं, और आपको ये भी साथ में बताएंगे कि बोर्ड के एग्ज़ाम में जो 2024 में होने वाला है उसमें कौन सा सवाल मैथ के आ सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आपसे सिर्फ इतना निवेदन करते हैं कि आप यदि चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, जिससे हम यदि कोई नया वीडियो अपलोड करते हैं तो आपको उसका नोटिफिकेशन तुरंत प्राप्त हो सके। फ्रेंड्स देखिए, आपसे बस इतना कहते हैं कि आप एक नोट्स बना लीजिएगा मैथ का, जिस पे सभी प्रश्नावली को आप चैप्टर वाइज लिखते रहिएगा, जिससे आपको रिवीजन करते समय किसी प्रकार का प्रॉब्लम ना हो। चलिए फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। देखिए फ्रेंड्स, आपका चैप्टर का नाम है त्रिकोणमिति का परिचय, जो अध्याय नंबर 8 है। इसमें पहले आपको बेसिक फार्मूला बताते हैं, फिर इसके बाद इसके प्रश्नावली के सभी प्रश्नों को हल कराएंगे। ठीक है फ्रेंड्स, तो चलिए इसके सभी प्रश्नों को देखते हैं। फ्रेंड्स देखिए, आप सभी को बता दें कि जो त्रिकोणमिति होता है इसका प्रयोग किस त्रिभुज में करते हैं। तो फ्रेंड्स, त्रिकोणमिति का प्रयोग आपका हमेशा समकोण त्रिभुज में करते हैं। किस में करते हैं? समकोण त्रिभुज। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ समकोण का मतलब होता है एक कोण 90 अंश का हो, यानी समकोण का मतलब क्या होता है? 90 अंश। यानी त्रिभुज में यदि एक कोण 90 अंश का होता है तो उसे बोलते हैं समकोण त्रिभुज। चलिए फ्रेंड्स, आपको समकोण त्रिभुज बना के बताते हैं। देखिए फ्रेंड्स, आपका ये क्या है, इस प्रकार से यदि त्रिभुज बनाते हैं तो इसे बोलते हैं समकोण त्रिभुज। इसमें जो ये वाला होता है ये आपका 90 अंश होता है। अब देखिए फ्रेंड्स, जो त्रिकोणमिति होता है इसमें आपको तीन भुजाएं होती है, यानी समकोण त्रिभुज होता है, इसमें तीन भुजाएं होती है और इसका क्या नाम होता है उसको बताते हैं आपको। देखिए त्रिभुज के नाम दे देते हैं ए बी सी। ठीक है फ्रेंड्स, देखिए यदि यहाँ पे हम कोण लेते हैं थीटा, ठीक है, तो देखिए थीटा जो होता है इसके सामने वाली जो भुजा होती है ये हमेशा लंब होता है। क्या होता है फ्रेंड्स? लंब। और जो 90 अंश का कोण होता है इसके सामने वाली भुजा क्या होती है? कर्ण होता है। और जिस पे ये कोण बना होता है ये भुजा आपका होता है आधार।
ठीक है, तो लंब कर्ण आधार आपको ये पता होना चाहिए कि किसे लंब कहते हैं, किसे कर्ण कहते हैं, किसे आधार कहते हैं। चलिए एक और त्रिभुज बना के बताते हैं। देखिए इसी त्रिभुज को ऐसे बनाते हैं, ठीक है। देखिए ए है, बी है, सी है, यहाँ पे ये क्या है आपका नब्बे अंश का है, ठीक है। यदि हम इस कोण को लेते हैं, ठीक है, ये कोण है, अब यहाँ पे ये थीटा हो गया। अब आपका क्या होगा, जो यहाँ पे लंब और आधार था ये बदल जाएगा आपका। देखिए नब्बे अंश के सामने की भुजा क्या होगा आपका, कर्ण होगा, यानी कि सदैव नब्बे अंश के सामने की भुजा कर्ण होता है, ठीक है। अब देखिए जो थीटा है, थीटा के सामने वाली भुजा क्या हो जाएगा आपका, लंब हो जाएगा, ठीक है। इसको जानते रहिएगा, लंब हो जाएगा। और जिस पे ये कोण बना है वो आपका क्या हो जाएगा, आधार हो जाएगा। क्या होगा फ्रेंड्स, आधार होगा। देखिए फ्रेंड्स, आधार और लंब कोण के अनुसार बदलता रहता है। यदि यहाँ पे कोण रहेगा तो इसके अनुसार, यदि यहाँ पे कोण है तो लंब ये होगा, आधार ये होगा, कर्ण ये होगा। यदि कोण यहाँ पे लेते हैं तो आधार ये हो जाएगा, लंब ये होगा, कर्ण ये हो जाएगा। तो फ्रेंड्स आपको बस ये कंसेप्ट पता होना चाहिए कि थीटा जो होता है उसके सामने वाली भुजा लंब होता है, नब्बे अंश के सामने वाली भुजा सदैव कर्ण होता है, और जिस पे ये कोण बनता है वो वाली भुजा आपका आधार होता है। फ्रेंड्स इतना आपको कंसेप्ट पता चल गया होगा। चलिए आपको फार्मूला बताते हैं इस पे। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे आप याद रखिएगा, जब भी समकोण त्रिभुज देता है इसमें से दो भुजा आपको पता हो तो तीसरी भुजा पता करने के लिए आपको एक फार्मूला का प्रयोग करते हैं। तो देखिए उस फार्मूला का नाम है, आप सभी को पता होगा, पाइथागोरस प्रमेय। तो इसको क्या बोलते हैं, पाइथागोरस। तो देखिए इसको याद रखिएगा, पाइथागोरस प्रमेय। इन सब का प्रयोग फ्रेंड्स आपका जब प्रश्नावली हल करेंगे तो उसमें इसका प्रयोग होगा। देखिए पाइथागोरस प्रमेय को आप याद रखिएगा, कर्ण का स्क्वायर बराबर आधार का स्क्वायर प्लस लंब का स्क्वायर। देखिए फ्रेंड्स ये फार्मूला आप जरूर याद रखिएगा, ठीक है। ठीक, जब सवाल जब हल करेंगे तब आपको पता चलेगा कि इसको कैसे प्रयोग करते हैं। अब फ्रेंड्स देखिए जब प्रश्नावली आप हल करेंगे तो उसमें दो तीन फार्मूला यूज होता है, उसको बताते हैं। देखिए फ्रेंड्स आप इस फार्मूला से परिचित होंगे, ठीक है, नाम सुने होंगे कभी कि लाल बटा के लाल अपान कक्का कक्का, ठीक है। यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स क्या होता है, यल का मतलब होता है लंब, ठीक है, ए का मतलब होता है आधार, ठीक है, और के का मतलब क्या होता है, कर्ण होता है, कर्ण हो गया, ठीक है। एल का मतलब लंब, ए का मतलब आधार और के का मतलब कर्ण, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ एल अपान के को क्या कहेंगे, एल अपान के रहेगा तो इसे बोलेंगे साइन, क्या बोलेंगे, साइन थीटा। इसको क्या बोलेंगे फ्रेंड्स, साइन थीटा बोलेंगे। ए अपान के को क्या बोलेंगे फ्रेंड्स, तो देखिए ए अपान के को बोलेंगे कास थीटा, ठीक है। एल अपान ए को क्या बोलेंगे, टेन थीटा, टेन थीटा, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स, इतना समझ में आ गया होगा। तो अब देखिए, अब साइन थीटा बराबर आपका फार्मूला क्या बनेगा, तो साइन थीटा बराबर फार्मूला बनेगा एल अपान के। क्या बनेगा, एल अपान के। एल का मतलब क्या हुआ, लंब, और के का मतलब हुआ कर्ण, यानी आपका फार्मूला बन गया साइन थीटा बराबर लंब बटा के कर्ण बन गया, ठीक है। अब देखिए कास थीटा बराबर इसी तरह लिखिए, कास थीटा बराबर फार्मूला होता है ए अपान के। देखिए ए अपान के, ए का मतलब होता है आधार, ठीक है, और के का मतलब होता है कर्ण। आपका कास थीटा का फार्मूला हो गया आधार बटा के कर्ण हो गया। अब देखिए अगला फार्मूला आपका टेन नहीं यहाँ पे, तो देखिए टेन, सिर्फ फ्रेंड्स इसको आप एक बार लिखेंगे तो सभी फार्मूला याद हो जाएगा, ठीक है। टेन थीटा बराबर क्या हुआ, एल अपान ए हुआ, एल अपान ए। एल का मतलब क्या हुआ आपका लंब, और ए का मतलब हुआ आधार, ठीक है। देखिए साइन थीटा बराबर लंब बटा के कर्ण, कास थीटा बराबर आधार बटा के कर्ण, टेन थीटा बराबर लंब बटा के आधार, ये सभी फार्मूला हो गया। अब देखिए इन तीनों फार्मूला से अब आपका कौन सा फार्मूला बनेगा बताते हैं। अब देखिए फ्रेंड्स, साइन थीटा का अपोजिट होता है कोसेक थीटा, आप साथ में याद रखिएगा। साइन थीटा का अपोजिट क्या होता है, कोसेक, छवि देखिए कोसेक थीटा। अब कोसेक थीटा इसका अपोजिट होता है, देखिए एल अपान के है तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, के अपान ए हो जाएगा और के अपान एल होगा। सॉरी दोस्तों, के अपान क्या हो जाएगा, देखिए एल अपान के है, यहाँ के अपान एल हो जाएगा। अब के का मतलब क्या होता है, कर्ण, एल का मतलब हो जाएगा आपका लंब। तो आपका फार्मूला बन गया कोसेक थीटा बराबर क्या होगा, कर्ण बटा के लंब। इसी तरह कास थीटा का अपोजिट क्या होता है, सेक होता है। अपोजिट मतलब होता है फ्रेंड्स उल्टा, ठीक है। सेक थीटा और सेक थीटा, देखिए ए अपन के है, इसका अपोजिट कीजिए के अपन ए कर लीजिए। क्या करेंगे, ए अपन के है तो के अपन ए करेंगे। तो ये देखिए के का मतलब क्या होता है, कर्ण, ए का मतलब होता है आपका आधार, ठीक। इसी प्रकार टेन थीटा, देखिए टेन थीटा का अपोजिट क्या होता है, टेन का अपोजिट होता है काट, काट थीटा, ठीक है। अब देखिए एल अपान ए है तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, उसका अपोजिट ए अपान एल हो जाएगा, ठीक है। ए का मतलब क्या होता है आपका आधार, यल का मतलब क्या होता है, लंब, ठीक है। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे फार्मूला जो प्रश्नावली नंबर 8A में प्रयोग होगा, सभी फार्मूला आपको बता दिए, sine theta, cos theta, tan theta, cosec theta, sec theta, cot theta, ये सभी छह फार्मूला आपका है, ठीक है। साइन का अपोजिट ये हो गया, कास का अपोजिट सेक और टेन का अपोजिट ये हो गया। आप इसको एक बार लिख लीजिएगा जिससे ये सभी फार्मूला आपको याद हो जाए। अब देखिए फ्रेंड्स आपको अगला कंसेप्ट बताते हैं। अभी फ्रेंड्स आपको बताए हैं कि साइन थीटा बराबर क्या लिख सकते हैं, साइन थीटा बराबर इसका अपोजिट क्या होता है, वन अपान कोसेक होता है। क्या होता है, कोसेक, यानी अपोजिट। साइन थीटा लिखा रहेगा तो आप क्या लिख सकते हैं, वन अपान कोसेक थीटा लिख सकते हैं, ठीक है। इसी प्रकार कास थीटा लिखा रहेगा तो इसको क्या लिख सकते हैं, वन अपान सेक, यानी कास का अपोजिट क्या होता है, सेक होता है, तो वन अपान सेक थीटा लिख सकते हैं। इसी प्रकार टेन थीटा, टेन थीटा का अपोजिट क्या होता है, वन अपान काट होता है, काट थीटा, ठीक है। देखिए साइन थीटा जहाँ पे वन अपान कोसेक लिख सकते हैं, कास लिखा है तो वन अपान सेक लिख सकते हैं, टेन लिखा है तो वन अपान काट लिख सकते हैं। अब देखिए फ्रेंड जिस तरह ये अपोजिट है तो इसी प्रकार कोसेक का अपोजिट क्या होगा, कोसेक, इसका अपोजिट क्या होगा, तो इसका अपोजिट वन अपान साइन हो जाएगा, ठीक है। इसलिए कि कोसेक को यहाँ लाएंगे और साइन को इसके हर में लाएंगे यानी बटा में, तो क्या हो जाएगा, वन अपान साइन हो जाएगा, ठीक है। इसी तरह सेक थीटा क्या लिख सकते हैं, सेक थीटा को लिखेंगे वन अपान कास थीटा हो जाएगा। इसी तरह काट थीटा को क्या लिख सकते हैं आप है, one upon tan theta, tan theta. देखिए फ्रेंड्स अब ये सभी आपके जितने भी इंपॉर्टेंट फार्मूला है जो प्रश्नावली नंबर 8A में प्रयोग होगा वह सभी फार्मूला आपको बता दिए। एक बार सभी फार्मूला को स्टार्टिंग से देख सकते हैं फ्रेंड्स, सिर्फ इसको आप एक बार कॉपी पे जैसे जैसे बताए हैं उसी प्रकार इसको सिर्फ लिख लीजिएगा। यदि आप एक बार लिख लेते हैं सभी फार्मूला आपको याद हो जाएगा। अब चलिए आप प्रश्नावली 8A को हल करते हैं, प्रश्न को हल करते हैं, जिससे आप सभी सवालों को समझेंगे और सभी फार्मूला भी आपको साथ में याद हो जाएगा। देखिए फ्रेंड्स त्रिकोणमिति का जो प्रश्नावली नंबर 8A है उसमें आपका जो पहला सवाल है कि एक त्रिभुज ए बी सी में कोण बी नब्बे अंश, ए बी बराबर पाँच सेंटीमीटर, बी सी बराबर बारह सेंटीमीटर हो तो sine A, cos A, tan A के मान ज्ञात कीजिए। देखिए फ्रेंड्स इस सवाल को आप कैसे हल करेंगे। अब देखिए फ्रेंड्स आपको जो जितने भी फार्मूला बताए हैं उसी फार्मूला पे ये लगेगा। आपका जो पहला है यहाँ पे पहला नंबर आपका है, यहाँ पे पहला डालिए आप। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे कह रहा है कि एक त्रिभुज ए बी सी में, तो पहले आप त्रिभुज बनाइएगा और हमेशा जब भी त्रिभुज बनाइएगा फ्रेंड्स तो आप समकोण त्रिभुज ही बनाइएगा। समकोण त्रिभुज देखिए इस प्रकार बना लीजिए। देखिए ये क्या है आपका समकोण त्रिभुज है, बना लिए आप। इसका नाम आपको देखिए लिखते समय थोड़ा सा ध्यान देना पड़ेगा। नाम यहाँ पे कोण बी बराबर नब्बे है, देखिए नब्बे अंश वाला कोण यही होता है ना, आपको बताया था कि नब्बे अंश वाला कोण क्या होता है, ये होता है। इसका मतलब बी को यहाँ पे लिख लेंगे। इसके अलावा बी को यहाँ लिखने के बाद आप ए यहाँ पे लिखिए या ए यहाँ पे लिखिए ना, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होता। चलिए ए यहाँ लिख लेते हैं और सी यहाँ पे लिख लेते हैं। देखिए नाम पड़ी ए बी सी। बस लिखते समय आपको बस ध्यान क्या देना है कि जो जिस जो कोण आपका नब्बे अंश को होगा वो उसको यहाँ पे लिखना है, ठीक है। इसके अलावा ए और सी को कहीं पे भी लिख सकते हैं। अब देखिए फ्रेंड्स, अब आपसे पूछ क्या रहा है, यहाँ पे पहले दिया है कि ए बी बराबर कितना दिया है। देखिए ए बी बराबर आपका है पाँच, बी सी बराबर कितना है बारह, तो बी सी क्या है ये है बारह, तो यहाँ पे लिखेंगे बारह, ठीक है, हो गया। सब सेंटीमीटर में इस चीज़ को ध्यान दीजिएगा, सेंटीमीटर है और ये भी आपका क्या है सेंटीमीटर है, ठीक है। अब देखिए जब त्रिकोणमिति आपको अनुपात ज्ञात करना होगा फ्रेंड्स, तो यहाँ पे इसकी तीनों भुजाएं पता होना चाहिए। तो देखिए एक भुजा ये पता है, ये पता है, लेकिन ये वाला पता आपको नहीं है। यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स आपसे पूछ क्या रहा है, sine A cos A tan A, यानी यहाँ पे थीटा की जगह पे जो फार्मूला बताया वहाँ पे थीटा लेके बताए थे, यहाँ पे थीटा की जगह पे क्या आ गया ए, यानी कि आपको ए के हिसाब से बताना। देखिए ये है, इसके हिसाब से ये क्या हो जाएगा आपका, ये वाला कोण है। अभी आपको बताएं फ्रेंड्स कि जो कोण रहेगा उसके सामने वाला भुजा क्या होगा, सामने वाला भुजा क्या होता है फ्रेंड्स, लंब हो जाता है। क्या होता है, लंब होगा। और नब्बे अंश के सामने वाला भुजा क्या होगा, कर्ण। अभी पीछे यदि नहीं समझ में आएगा थोड़ा सा बैक करके वीडियो देख लीजिएगा, ठीक है। और देखिए जिस भी ये कोण बना है ये भुजा क्या हो जाएगा आपका, आधार हो जाएगा, ठीक है। तीनों भुजा भी लिख लिए, ये कर्ण हुआ, लंब हुआ और आधार हुआ। देखिए फ्रेंड्स जब आपको ये तीनों भुजा है जिसमें से आपको लंब पता है, आधार पता है, लेकिन कर्ण नहीं पता है, तो उसके लिए आपको हमेशा याद रखिएगा कौन सा फार्मूला लगाना पड़ेगा, पाइथागोरस प्रमेय। तो यहाँ लिखिएगा पाइथागोरस प्रमेय। चलिए इसको हल करते हैं, पाइथागोरस प्रमेय क्या लिखेंगे, पाइथागोरस प्रमेय से, ठीक है। अब पाइथागोरस प्रमेय देखिए फार्मूला क्या है आपका, पाइथागोरस प्रमेय का जो फार्मूला आपका है, कर्ण का स्क्वायर बराबर आधार का स्क्वायर प्लस लंब का स्क्वायर, ये आपका क्या है फार्मूला है। देखिए कर्ण आपको पता करना है तो कर्ण रहने दीजिए, कर्ण का स्क्वायर इसी तरह आपका आधार कितना है पाँच है तो पाँच का स्क्वायर कर लीजिए, लंब कितना है बारह है तो बारह का स्क्वायर कर लीजिए, ठीक है। देखिए कर्ण का स्क्वायर बराबर पाँच का स्क्वायर पचास पच्चीस होगा, बारह का स्क्वायर कितना होगा एक सौ चौवालीस।
ठीक, देखिए कर्ण का स्क्वायर बराबर 25 और 144 जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, 169 हो जाएगा। अब देखिए फ्रेंड्स कर्ण का स्क्वायर है, अब यहाँ से स्क्वायर हटाने के लिए आप क्या करेंगे, लिखेंगे दोनों पक्षों का, यहाँ पर क्या लिखेंगे फ्रेंड्स, अब लिखिएगा दोनों पक्षों का कर्ण लेने पर, क्या लेने पर, दोनों पक्षों का करणी लेने पर, लेने पर जब दोनों पक्षों का आप क्या ले रहे हैं फ्रेंड्स, करणी ले रहे हैं, तो देखिए क्या करेंगे, इस तरह करणी बनाइएगा, यहाँ पे लिखिएगा कर्ण का स्क्वायर बराबर करणी में एक सौ उनहत्तर। देखिए जब यहाँ पे करणी का मतलब होता है वर्गमूल निकालना है, तो कर्ण का स्क्वायर आएगा तो यहाँ सिर्फ स्क्वायर हट जाएगा तो क्या हो जाएगा, यहाँ पे कर्ण हो जाएगा और बराबर एक सौ उनहत्तर का वर्गमूल कितना होता है फ्रेंड्स, तो आपको पता होगा तेरह। देखिए ये सभी सेंटीमीटर में है तो क्या हो जाएगा आपका सेंटीमीटर हो जाएगा, ठीक है। यानी कर्ण भी पता चल गया, देखिए ये हो गया आपका कर्ण, ठीक, और ये क्या पता है आपका आधार पता है, तो देखिए ये आधार भी पता है आपको, तो आधार लिख लीजिए यहाँ पे कितना है पाँच सेंटीमीटर, ठीक है। फिर इसके अलावा आपको क्या पता है, लंब पता है, तो यहाँ पे लिख लीजिएगा लंब। लंब कितना है आपका बारह है, तो बारह सेंटीमीटर कर लीजिए। देखिए ये तीन भुजा जैसे ही आपको पता चलेगा, तीनों भुजा पता चल गया। अब देखिए आपको प्रश्न कैसे हल करेंगे, चलिए आप प्रश्न को दिखाते हैं क्या पूछा है। यहाँ पे पूछा है sine A cos A tan A, तो पहले यहाँ पे लिख लीजिए। देखिए यहाँ पे लिखिए साइन ए पूछा है, देखिए साइन ए पूछा है, फिर इसके अलावा क्या पूछा है, कास ए पूछा है, फिर इसके बाद क्या पूछा है आपसे, टेन ए पूछा है, ठीक है। सभी को लिख लीजिए आप। लिखने के बाद आप क्या करेंगे, अब फार्मूला लिखिए। देखिए साइन ए बराबर क्या बताए थे, लाल बटा के कक्का बताए थे, यानी लंब बटा के आधार, क्या बताए फार्मूला, लंब बटा के आधार, ठीक है। इसका सॉरी दोस्तों, लंब बटा के क्या होता है, कर्ण होता है, ठीक है। यहाँ लंब बटा के कर्ण होगा, ठीक है। यहाँ पे लंब कितना है आपका बारह है, देखिए बारह है ना लंब, तो यहाँ पे लिखेंगे बारह। कर्ण कितना है तेरह, तो यहाँ पे लिखेंगे तेरह, और यही क्या होगा आपका बारह बटा के तेरह साइन ए का मान होगा, और यही आंसर हो जाएगा। क्या होगा, ये आपका आंसर हो जाएगा, ठीक। अब देखिए कास ए बराबर क्या होता है फार्मूला, तो आधार बटा के कर्ण। जितना फार्मूला फ्रेंड्स आपको बेसिक कंसेप्ट बताएं, उस सभी फार्मूला के एक बार याद करके इस सवाल को लगाइएगा, आप आसानी से हल कर लेंगे, ठीक है। यहाँ आप लिख लीजिए आधार बटा कर्ण, आपका आधार कितना है, देखिए आधार पाँच है, तो यहाँ पर लिखिए पाँच अपान कर्ण कितना है तेरह, तो यहाँ पर लिख लीजिए तेरह, और यही क्या होगा इसका आंसर हो जाएगा, कास ए का मान आ जाएगा, ठीक है। टेन ए बराबर क्या फार्मूला बताएं, टेन ए बराबर बताएं आपको लंब बटा के आधार, लंब बटा के आधार हो गया। आपका लंब कितना है, तो लंब आपका है, देखिए लंब है आपका बारह, बारह कीजिए। आधार कितना है, आधार पाँच है, तो यहाँ पे पाँच कर लीजिए, और यही क्या हो जाएगा फ्रेंड्स, ये आंसर हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, देखिए फ्रेंड्स यदि ये सवाल समझ में आपको आया होगा तो आपको जो अगला सवाल बताने वाले हैं वो भी आपको आसानी पूर्वक से समझ में आ जाएगा। तो चलिए अगले सवाल को हल करते हैं। फ्रेंड्स आपका दूसरा नंबर का सवाल है कि त्रिभुज ए बी सी में कोण बी समकोण है, भुजा ए बी बराबर चार सेंटीमीटर तथा बी सी बराबर तीन सेंटीमीटर और सी ए बराबर पाँच सेंटीमीटर हो तो sine A, tan A, cos C तथा काट, कास सी तथा काट सी का मान आपको ज्ञात करना है। देखिए फ्रेंड्स अब इस सवाल को आप कैसे लगाएंगे, पहले आपको त्रिभुज बनाना आना चाहिए। यदि त्रिभुज आप बना लेंगे तो सवाल को आप आसानी पूर्वक से लगा लेंगे। ठीक है, देखिए आपका दूसरा नंबर का सवाल है, अब इस सवाल को आपको हल करके बताते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे पहले देख लेते हैं। ठीक, देखिए आपका कौन सा सवाल है, दूसरा नंबर का है ना, यहाँ पे दूसरा नंबर डालिए आप। ठीक हो गया। अब देखिए फ्रेंड्स इस सवाल को कैसे लगाएंगे, पहले आप इसका त्रिभुज बनाए। देखिए त्रिभुज एबीसी है ना, तो हमेशा समकोण बनाना, तो इस तरह समकोण बना लीजिए, बन गया समकोण। इसमें क्या करें, कोण बी समकोण है, तो समकोण का मतलब यही नब्बे अंश का है, यानी ये क्या होगा आपका बी होगा। अब इसके अलावा चाहे यहाँ पे ए ले चाहे यहाँ पे ए ले, तो आपको बता दिए, चलिए ए यहाँ पे ले लेते हैं, सी यहाँ पे ले लेते हैं, यानी इस कोण के हिसाब से लगाएंगे। ठीक है, अब देखिए फ्रेंड्स आपको जो मान दिया उसको लिख लीजिए। देखिए ए बी बराबर कितना दिया है, चार सेंटीमीटर, तो देखिए ये ए बी है तो ए बी बराबर कितना हुआ, चार सेंटीमीटर हुआ, चार सेंटीमीटर हो गया। बी सी बराबर तीन है, तो देखिए ये बी सी है तो बी सी बराबर कितना है आपका, तीन सेंटीमीटर हो गया। ठीक, इसके अलावा सी ए कितना दिया है, तो सी ए देखेंगे तो कितना है आपका, पाँच है, यहाँ पर लिखिए पाँच सेंटीमीटर। ठीक है फ्रेंड्स, अब देखिए त्रिभुज बन गया। अब इसमें बताइए फ्रेंड्स कि जब ये कोण है तो इस कोण के हिसाब से ये सामने वाला भुजा क्या होगा आपका, ये लंब हो जाएगा। चलिए यहीं पे लिख देते हैं जिससे आपको समझ में आए। ये वाला भुजा हुआ लंब, ठीक है, और जिस और नब्बे अंश के सामने वाला भुजा क्या होता है, हमेशा कर्ण होता है। तो चलिए इसको लिख लेते हैं, ये वाला हो गया आपका कर्ण, जिस पे ये कोण बना है ये क्या हो जाएगा आपका, आधार हो जाएगा। तीनों भुजा को लिख लिए। लिखने के बाद देखिए यहाँ पे क्या है कि आपको पाइथागोरस प्रमेय लगाने की आवश्यकता नहीं है। क्यों नहीं है कि यहाँ पे आपको तीनों भुजा पता है, यदि तीनों भुजा पता रहता है तो आपको पाइथागोरस प्रमेय लगाना, लगाने की कोई आवश्यकता नहीं है। यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स एक बार लिख लेते हैं। देखिए कर्ण दिया है आपका, यहाँ पे कर्ण लिख लीजिए, कर्ण बराबर कितना हुआ पाँच सेंटीमीटर, आधार कितना हुआ, आधार हो गया आपका कहाँ गया चार सेंटीमीटर, आधार भी हो गया, लंब कितना हो गया आपका, लंब हो गया आपका तीन सेंटीमीटर। इस प्रकार लिख लीजिए। अब लिखने के बाद देखिए फ्रेंड्स पूछा क्या है आपसे, जब यहाँ ध्यान से देखेंगे पूरे सवाल को यहाँ से लेके यहाँ तक पढ़ेंगे तो यहाँ पे देखिए पूछा है साइन ए का मान, यहाँ पे लिखिए साइन ए बराबर, फिर इसके साइन ए पूछा, फिर इसके बाद क्या पूछा है आपसे, टेन ए पूछा है, तो यहाँ पे लिख लीजिए टेन ए, टेन ए भी हो गया बराबर। अब देखिए फ्रेंड्स, अब इसका फार्मूला जो बताया बस याद होना चाहिए, यदि फार्मूला याद हो गया होगा ना आपको तो ये आसानी से लगा लेंगे। देखिए साइन ए बराबर फार्मूला होता है लंब बटा के, यहाँ पर लिखिए लंब अपान कर्ण, लंब अपान कर्ण हो गया, लंब का मान कितना दिया है तीन, तो तीन लिखिए, कर्ण कितना दिया है, कर्ण पाँच है तो पाँच लिखिए, यानी तीन बटा के पाँच हो जाएगा, ठीक है। टेन ए बराबर फार्मूला क्या होता है, तो टेन ए बराबर होता है लंब बटा के आधार होता है, ठीक है, लंब बटा के आधार होता है, ठीक है। लंब का मान कितना है आपका, लंब का मान तीन है तो तीन लिखिए, आधार का मान कितना है चार है तो चार लिख लीजिए, और यही क्या हो जाएगा इसका आंसर। देखिए ये इसका आंसर हुआ और यहाँ पे इसका आंसर ये हो गया, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स सवाल में आप साइन ए टेन ए पता कर लीजिए, लेकिन यहाँ पे पूछा है कास सी काट सी, ठीक है, थोड़ा ध्यान से देखिएगा, यहाँ पे कास सी कोण क्या है अब, अब यहाँ पे देखिए ए था, अब यहाँ पे सी के अकॉर्डिंग पूछ रहा है कि कास सी और काट सी के अकॉर्डिंग, तब आप आपको क्या करना पड़ेगा कि एक और त्रिभुज बनाना पड़ेगा। देखिए इसी त्रिभुज को बनाते हैं, क्या त्रिभुज यही रहेगा, एकदम सेम टू सेम यही त्रिभुज बनाइए। बस आपका क्या होगा फ्रेंड्स कि लंब और आधार चेंज हो जाएगा। देखिए त्रिभुज बन गया, ये बी है, ये ए है, ये सी है, ठीक है। यहाँ पे ए बी का मान दिया है कितना, चलिए लिख लेते हैं, ए बी का मान है चार सेंटीमीटर, तो चार सेंटीमीटर लिखिएगा इसको। यहाँ बी सी बराबर तीन है तो तीन लिख लीजिएगा। यहाँ पे क्या है, ए सी का मान पाँच है तो पाँच सेंटीमीटर लिखिएगा। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे सिर्फ कोण बदल जाएगा, कोण क्यों बदलेगा, यहाँ पे देखिए सी है ना, कास सी, तो सी का मतलब ये इस कोण के अकॉर्डिंग अब बताना है। अब देखिए जब इस कोण के अकॉर्डिंग बताना है तो इस कोण के सामने वाले भुजा क्या हो जाएगा आपका, इस कोण के सामने वाली भुजा आपका लंब हो जाएगा। देखिए इस कोण के सामने वाली भुजा क्या हो जाएगा यहाँ पे, तो ये लंब हो जाएगा, क्या हो जाएगा आपका लंब हुआ। और देखिए नब्बे अंश ये होता है ना, नब्बे अंश के सामने वाला भुजा क्या होगा, कर्ण होगा, ये भी भुजा पता चल गया, देखिए नब्बे अंश है, ठीक है। और जो एक भुजा बचेगा जिसपे ये कोण बना है, ये आपका आधार हो जाएगा, क्या होगा आधार, लिख लीजिए यहाँ पे आधार, ठीक। इन्हीं तो तीनों भुजा को यहाँ पे आप लिख लीजिए। देखिए आपका कर्ण कितना हो जाएगा, हो गया पाँच सेंटीमीटर।
सिर्फ दो त्रिभुज बनाना था फ्रेंड्स। यहाँ पे आपका आधार कितना हो जाएगा, आधार का लिख लीजिए। जब आधार लिखेंगे तो आपका आधार हो गया तीन सेंटीमीटर, तो यहाँ पे लिखेंगे तीन सेंटीमीटर। फिर इसके बाद आपका लंब है तो लंब लिख लीजिए। लंब क्या हुआ आपका चार सेंटीमीटर, तो चार सेंटीमीटर लिख लीजिए। लिख लीजिए आप। अब लिखने के बाद अब देखिए फ्रेंड्स आपसे पूछा क्या है, यहाँ पे एक बार और दिखा देते हैं आपको सवाल में। कास सी है काट सी, यानी कि आपसे कास सी पूछ रहा है। यहाँ पे क्या पूछ रहा है, कास सी पूछ रहा है। फिर इसके बाद क्या पूछ रहा है, काट सी पूछ रहा है, ठीक है। अब देखिए इसका बस फार्मूला पता होना चाहिए। कास सी का फार्मूला होता है आधार बटा के, ठीक है, आधार बटा क्या होता है यहाँ पे, कर्ण होता है। यहाँ पे देखिए आपका आधार कितना है, आधार देखेंगे तो तीन है, कर्ण कितना है पाँच है, तो पाँच हो जाएगा, ठीक है, तीन बटा के पाँच इसका आंसर हो जाएगा, ठीक। इसके बाद काट वाला देखिए, काट सी का फार्मूला क्या होता है, तो उस टेन का अपोजिट होता है ना, तो क्या हो जाएगा इसका फार्मूला, काट सी का आधार बटा के लंब हो जाएगा। क्या होगा, आधार अपान लंब हो जाएगा। फार्मूला लिख लिए। फार्मूला लिखने के बाद अब देखिए आधार कितना आपका है, आधार तीन है तो यहाँ पे लिखिए तीन अंश में। लंब कितना है, लंब देखेंगे चार है तो यहाँ पे चार लिख लीजिए, और यही क्या हो जाएगा फ्रेंड्स आपका आंसर हो जाएगा। देख लीजिए पूरे सवाल को यहाँ पे देखिए, ठीक है। यदि फार्मूला जो बताएँ फ्रेंड्स आपको याद हो गया होगा तो ये सभी सवाल आपके लिए एकदम चुटकियों में हल करेंगे, एकदम सिंपल तरीका से हल करेंगे, ठीक है। तो चलिए एक और सवाल को हल करते हैं। फ्रेंड्स आपके सामने ये तीसरा नंबर का सवाल है, इसको पढ़िए। त्रिभुज पी क्यू आर में कोण पी समकोण है, यदि पी क्यू बराबर करणी में तीन, पी आर बराबर एक तथा क्यू आर बराबर दो हो तो sine Q, cos Q, tan R, sine R के मान ज्ञात कीजिए। देखिए फ्रेंड्स आप इसको कैसे हल करेंगे। फ्रेंड्स इस सवाल को भी जैसे दूसरा वाला दो नंबर का सवाल था उसी प्रकार तीन नंबर का सवाल है, बस आपको बस त्रिभुज बनाने का तरीका पता होना चाहिए। अब देखिए इस सवाल को कैसे हल करेंगे, इस प्रकार से आप क्या कीजिएगा, समकोण त्रिभुज बना लीजिएगा। देखिए समकोण त्रिभुज बन गया आपका। यहाँ पे देखिए आप क्या दिया है, P समकोण है ना, तो इसका मतलब P को यहाँ पे ले लीजिएगा, P को यहाँ पे ले लीजिएगा। अब लेने के बाद जो यहाँ पे Q और R बच रहा है तो Q को यहाँ पे लीजिए, R को यहाँ पे लीजिए, वो आपके ऊपर है। तो चलिए यहाँ पे Q ले लेते हैं, R को यहाँ पे ले लेते हैं, ठीक। अब यहाँ पे मान लिख लीजिए, आपका PQ का मान दिया है करणी में तीन, तो PQ ये है ना, तो कितना मान है इसका करणी में तीन, तो यहाँ पे लिखिएगा करणी में तीन। पी आर का मान एक है तो पी आर देखिए ये है, तो इसका मान कितना हो जाएगा, एक हो जाएगा। क्यू आर बराबर दो दिया तो देखिए ये क्यू आर है तो इसका मान कितना हो जाएगा, दो हो जाएगा, ठीक। अब देखिए आपसे पूछा क्या है, साइन क्यू। देखिए अब क्या है यहाँ पे क्यू के हिसाब से बताना है, तो जब यहाँ पे जो कोण दो का देगा फ्रेंड्स ने तो इसी को घेर लीजिएगा, यानी कि ये क्या है आपका क्यू। अब देखिए फ्रेंड्स इसके अकॉर्डिंग क्या हो जाएगा, इसके अकॉर्डिंग ये हो जाएगा लंब, क्या हो जाएगा आपका जो कोण रहता है उसके सामने वाला भुजा क्या होता है, हमेशा लंब होता है। अब देखिए फ्रेंड्स ये क्या है, समकोण है तो ये नब्बे अंश को होगा, और नब्बे अंश के सामने वाला भुजा हमेशा क्या होता है, कर्ण होता है। और जिसपे ये भुजा बना है आपका कोण बना वो होता है आपका आधार। ये बना लिया आप आधार। अब इसको लिख लीजिए एक बार, यानी कि यहाँ पे देखिए कर्ण आपका हो गया दो, ठीक है, और यहाँ पे आपका हो गया आधार, आधार कितना हो गया करड़ी में तीन, और लंब लिख लीजिए, लंब कितना है आपका एक है तो एक लिख लीजिए, ठीक है। अब पूछ क्या रहा है आपसे, साइन क्यू और कॉस क्यू ना, तो पहले यहाँ पे साइन क्यू लिखिए, साइन क्यू, और फिर इसके बाद क्या पूछ रहा है आपसे, कॉस क्यू, तो यहाँ पे लिख लीजिए कॉस क्यू। अब साइन क्यू बराबर फार्मूला क्या होता है, साइन थीटा का। तो फ्रेंड्स आपको बताए हैं कि लंब बटा के कर्ण होता है, ये फार्मूला आपको याद हो गया होगा ना अब तक, लंब बटा के कर्ण होता है। देखिए लंब का मान दिया है एक बटा के, कर्ण का मान कितना दिया है दो, यानी कि इसका आंसर हो जाएगा एक बटा के दो हो जाएगा, ठीक है। कास क्यू बराबर क्या होता है, तो आपको फार्मूला ये भी याद हुई, याद हो गया होगा कि आधार बटा क्या होता है, कर्ण होता है। आधार का मान कितना दिया है आपका, कर्ण में तीन है तो कर्ण में तीन कर लीजिए। कर्ण, कर्ण का मान कितना है, कर्ण बराबर दो है तो दो कर लीजिए, और यही क्या होगा आपका आंसर हो जाएगा, ठीक। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे साइन क्यू और कास क्यू लगाए। अब पूछ रहा है आपसे टेन आर साइन आर, यहाँ पे कोण बदल गया है ना, जब कोण बना बदल जाता है तो आपको एक और त्रिभुज बनाते हैं। तो चलिए एक और त्रिभुज बना लेते हैं, त्रिभुज सेम टू सेम यही बनेगा, जो यहाँ पे बना है ना एकदम यही बनेगा। यहाँ पे देखिए बना लीजिए, यहाँ पे त्रिभुज बना लिया आप, इसका नाम देखिए आर है, आर दे दीजिए, यहाँ पे पी है तो पी दे दीजिए, यहाँ पे क्यू है तो क्यू दे दीजिए, ठीक है। अब जिस जो मान लिखा है उसको लिख लीजिए। देखिए यहाँ पे एक लिखा है और यहाँ पे कड़ी में तीन है और यहाँ पे कितना है आपका दो है, हो गया। अब देखिए फ्रेंड्स आपसे पूछ क्या रहा है, टेन आर और साइन आर, यानी यहाँ पे आर के हिसाब से जो कोण रहेगा फ्रेंड्स यहाँ पे ना, यहाँ पे जो कोण रहता है उसी को कर लीजिए। देखिए आर है तो यहाँ पे इसको कर लेंगे। अब देखिए फ्रेंड्स जब ये हो गया आपका तो इसके अकॉर्डिंग आपके लंब और आधार बदल जाते हैं, ठीक है। ये नब्बे अंश है, नब्बे अंश के सामने की भुजा क्या हो जाएगा आपका, कर्ण होगा, ठीक है। और जो कोण देखिए अब ये कोण है तो इसके सामने वाले भुजा ये क्या हो जाएगा, लंब हो जाएगा, ठीक है, लंब हो गया। और जिसपे ये बना है ये क्या हो जाएगा आपका, आधार हो जाएगा, ठीक। इस त्रिभुज इस त्रिभुज को मिला लीजिए एक बार। देखिए जब मिलाएंगे तो सभी सेम है, लेकिन लंब और आधार क्या हो रहा है, चेंज हो जा रहा है। कोण के अकॉर्डिंग लंब और आधार चेंज हो जाता है, बस इतना ही आपको सीखना है। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे आपका क्या है, कर्ण है, कर्ण आपका दो है, लंब कितना है आपका, लंब है करड़ी में तीन, और आधार क्या है आपका, सभी भुजा को लिख लीजिए पहले। आधार आपका है एक, देखिए कर्ण है दो, लंब है कड़ी में तीन और आधार क्या है एक हो गया। सभी भुजा लिख लिए। लिखने के बाद अब देख लीजिए पूछ क्या रहा है आपसे, एक बार देख लीजिए। टेन आर और साइन आर पूछ रहा है, तो यहाँ पे लिखेंगे टेन आर, यहाँ पे लिख लीजिए क्या है, टेन आर और साइन आर पूछ रहा है, ठीक है। चलिए फार्मूला लिखते हैं। देखिए टेन आर बराबर फार्मूला आपका क्या होता है, तो टेन आर बराबर होता है लंब बटा के, यानी कि लंब अपान आधार। देखिए लंब का मान है करड़ी में तीन, आधार कितना एक है, तो यहाँ पे बटा में एक कर लेंगे और यही क्या होगा आपका आंसर हो जाएगा, ठीक। फिर इसके बाद साइन आर है, तो साइन आर बराबर फार्मूला क्या होता है आपका, तो साइन आर बराबर जो फार्मूला आपका होता है लंब बटा के कर्ण होता है, ठीक है। इस तरह बार बार फ्रेंड्स लिखेंगे फार्मूला तो आपको सभी फार्मूला याद हो जाएगा। यहाँ पे देखिए लंब का मान कितना है आपका, जब देखेंगे तो लंब है कर्ण में तीन, कर्ण कितना है दो, दो हो जाएगा और यही क्या होगा फ्रेंड्स आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। अब चलिए फ्रेंड्स अब आपको अगले नंबर का सवाल बताते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। आपका ये चौथा नंबर का सवाल है। देखिए एकदम जैसे दूसरा नंबर तीसरा नंबर बताएं आपको उसी प्रकार सेम टू सेम चौथा नंबर का भी सवाल है। देखिए क्या है कि समकोण त्रिभुज ए बी सी में कोण सी समकोण है, यदि भुजा ए बी बराबर छब्बीस, ए सी बराबर दस, बी सी बराबर चौबीस हो तो sine B tan B cos A के मान ज्ञात कीजिए। अब देखिए जब ऐसा सवाल देते तो हमेशा आपको समकोण त्रिभुज बनाना है, इसलिए कि देखिए नहीं भी दिया रहेगा तभी भी आप समकोण त्रिभुज भी बनाएंगे, ठीक है। यदि इसमें नहीं लिखा है समकोण त्रिभुज तो आपको हमेशा समकोण त्रिभुज ही बनाना है। समकोण त्रिभुज बन गया। अब इसमें देखिए फ्रेंड्स आपका नाम क्या है चौथा में ए बी सी है, कोण सी देखिए आप क्या है समकोण सी को कहाँ पे लेंगे, यहाँ पे सी हो गया। इसके बाद आप ए और बी अपने अनुसार ले लीजिएगा। तो देखिए यहाँ पे बी ले लेते हैं और यहाँ पे ए ले लेते हैं, कहीं पे ले सकते हैं, आपको बता दिए हैं। अब देखिए ये समकोण है ना, तो यहाँ पे समकोण कर लीजिए, नब्बे अंश कर लीजिए। अब देखिए जो मान दिया है उसको आप लिख लीजिए। जब लिखेंगे तो ए बी बराबर कितना है, ए बी बराबर छब्बीस है तो ये छब्बीस हो गया। ए सी बराबर कितना है, देखिए ए सी बराबर दस है तो ये दस हो गया। इसके बाद बी सी बराबर चौबीस है तो चौबीस कर लीजिए। इतना लिखने के बाद अब देखिए फ्रेंड्स क्या बताना आपको, साइन बी बताना, यानी बी यहाँ पे है ना तो बी वालों को ऐसे घेर लीजिए। जब घेर लेंगे अब देखिए नब्बे अंश के सामने वाला भुजा क्या होता है, कर्ण होता है, तो यहाँ पे देखिए कर्ण लिख लीजिए। और यहाँ पे क्या कर्ण वाला कितना हुआ, तो नब्बे अंश के सामने वाला भुजा कर्ण होता है, कर्ण हुआ छब्बीस कामा आधार लिखिए आधार जब लिखेंगे तो क्या होता है, आधार जिस पे ये बना होता है कोण, तो ये आधार हो जाएगा। फिर इसके बाद लंब लिख लीजिए, चलिए लंब यहाँ पे लिख लेते हैं, लंब हो गया आपका। कोण के सामने वाला भुजा क्या होता है, लंब, लंब कितना हुआ आपका दस हो गया, ठीक है। अब इतना करने के बाद आपसे पूछ क्या रहा है, साइन बी, यहाँ पे लिखिएगा साइन बी। अब फार्मूला क्या होता है, लंब बटा के कर्ण। अब तक तो फार्मूला याद हो गया होगा फ्रेंड्स आप सभी को, लंब बटा के हुआ कर्ण। लंब का मान कितना है दस, कर्ण का मान कितना है छब्बीस, ये हो गया आपका आंसर, ठीक है। अब देखिए साइन बी हुआ, टेन बी पूछ रहा है, टेन बी, टेन बी का भी फार्मूला याद हो गया होगा, क्या होता है, लंब बटा के आधार। बार बार फार्मूला लिखने से फ्रेंड्स याद होता है, ठीक है। लंब का मान कितना है आपका, लंब है दस, आधार कितना है चौबीस, चौबीस कर लीजिए और यही आपका आंसर हो जाएगा, ठीक। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे देख लीजिए, पहले एक बार देखिए, लंब बटा के आधार है, लंब का मान दस, आधार का मान चौबीस है, तो आपका दस बटा के चौबीस, यही आपका आंसर हो जाएगा। अब देखिए फ्रेंड्स, अब आपसे क्या पूछ रहा है, साइन बी टेन बी हो गया। अब पूछ रहा है कास ए का मान। देखिए यहाँ पे कोण आपका बदल गया, जब जैसे ही कोण बदल जाता है तो आपको एक और त्रिभुज बनाना पड़ता है। तो त्रिभुज क्या बनाएंगे, सेम टू सेम इसी यही बना लिया जाता है, एकदम सेम टू सेम इसी प्रकार बनाइए जैसे ये दिया है। चलिए यहाँ पे बना के दिखाते हैं आपको, ठीक है। जैसे दिया है त्रिभुज उसी को बना लीजिए। देखिए सी यहाँ पे है, बी यहाँ पे है, ए यहाँ पे है, बन गया। देखिए यहाँ पे दस लिखा है तो दस लिखिए, यहाँ पे चौबीस है तो चौबीस लिख लीजिए, यहाँ पे छब्बीस है तो छब्बीस लिख लीजिए, लिख लिए। अब देखिए फ्रेंड्स ये नब्बे अंश का कोण है तो नब्बे अंश का हो गया। अब आपसे पूछ क्या रहा है फ्रेंड्स, देखिए यहाँ पे एक बार देख लीजिए, आपसे पूछ रहा है कास ए। जब ए के हिसाब से पूछ रहा है तो यहाँ पे आप ए वाला घेरेंगे, यानी ये है। अब इसके अकॉर्डिंग क्या हो जाएगा, देखिए यहाँ पे लिख लीजिए लंब, ठीक है, बराबर लिख लीजिए, कर्ण बराबर लिखिए, आधार लिख लीजिए, ठीक है। भुजा के इधर उधर लिख लीजिए, कोई दिक्कत नहीं होता, इसलिए बदल बदल के बता रहे हैं कि आप कंफ्यूजन ना हो। लंब कितना है आपका, तो देखिए जो कोण होता है उसके सामने वाली भुजा लंब होता है, लंब हुआ आपका चौबीस, नब्बे अंश के सामने वाला भुजा कर्ण होता है तो कर्ण कितना हुआ छब्बीस, और आधार जिस भी ये कोण बना होता है वो होता है आधार। आपसे पूछ क्या रहा है, कास ए पूछ रहा है, तो यहाँ पे लिखेंगे कास ए, ठीक है। यहाँ पे हुआ कास ए, और कास ए वाला फार्मूला होता है आधार बटा के कर्ण। आधार बटा क्या हुआ फ्रेंड्स, कर्ण हुआ। आपका आधार कितना है, देखिए आधार है दस, कर्ण कितना है छब्बीस, छब्बीस, और यही आंसर हो जाएगा। और इतना ही सिर्फ पूछा था, जितना पूछता है उसी का आंसर देते हैं फ्रेंड्स, ठीक है फ्रेंड्स। अब देखिए फ्रेंड्स, चलिए अब आगे और सवाल देखते हैं, ठीक है।
देखिए फ्रेंड्स, आपका पांचवा नंबर का सवाल है कि त्रिभुज एबीसी में कोण बी समकोण है, भुजा ए बी बराबर बी सी बराबर एक सेंटीमीटर, ए सी बराबर कड़ी दो सेंटीमीटर, तो साइन ए टेन सी के मान ज्ञात करना है। देखिए फ्रेंड्स, जब भी ऐसा सवाल देगा तो हमेशा आपको समकोण त्रिभुज इस तरह बना लीजिएगा। समकोण अब तक तो आप सीख गए होंगे फ्रेंड्स, ठीक है, कैसे बना रहे हैं। यहाँ पे बी समकोण है तो समकोण का मतलब ये नब्बे अंश का होता है, तो इसका मतलब बी को यहाँ पे लेना है, इसके अलावा ए यहाँ पे ले, चाहे यहाँ पे ले, चलिए ए यहाँ पे ले लेते हैं, सी यहाँ पे ले लेते हैं। अब देखिए फ्रेंड्स, अब यहाँ पे नाम लिख लीजिए, ए बी बराबर बी सी दिया, तो इसका मतलब है ए बी का मान भी एक है, तो ए बी का मान एक हुआ। इसके बाद बी सी का मान भी क्या है आपका एक है, तो एक ले लीजिए। ए सी बराबर कितना है, कड़ी में दो है, तो कड़ी में दो ले लीजिए। इतना लिख लिए। अब देखिए फ्रेंड्स, आपको साइन ए, यहाँ पे कोण क्या है, ए है, तो ए का मतलब ये हुआ। इसके अकॉर्डिंग आप लंब आधार कर्ण लिख लीजिए। देखिए इसके सामने वाला भुजा लंब होता है, जो कोण है कोण के सामने वाला भुजा, देखिए यहाँ पे लंब लिखिए इस तरह, कामा करके, कामा नहीं बराबर लिख लीजिए, कर्ण लिख लीजिए, ठीक है। फिर इसके अलावा क्या लिख, चलिए आधार को यहाँ पे लिख लेते हैं, सभी का नाम लिख लीजिए, ठीक है, कितना मान दिया है। लंब देखिए इसके सामने वाला भुजा लंब यह होता है, तो लंब हुआ एक, ठीक है। कर्ण नब्बे अंश के सामने वाला भुजा कर्ण होता है, कर्ण हुआ दो। आधार जिस पे यह कोण बना है एक। अब पूछ क्या रहा है आपसे, साइन ए, तो साइन ए बराबर लिख लीजिए। साइन ए बराबर फार्मूला क्या होगा आपका, लंब बटा के कर्ण, ठीक है। एक लाइन का सवाल, देखिए लंब बटा कर्ण, लंब कितना हुआ आपका एक, कर्ण कितना हुआ कर्ण में दो, और यही क्या होगा आंसर हो जाएगा। देखिए यहाँ पे क्या है आपका साइन ए, ए के हिसाब से ये बना था आपका। यहाँ पे देखिए अब क्या हो रहा है, कोण चेंज हो रहा है, कोण क्या हुआ सी हो गया, कोण चेंज हो गया ना, तो आपका त्रिभुज जब कोण चेंज होता है तो एक और त्रिभुज बनता है। तो चलिए एक और त्रिभुज बनाते हैं पहले। एक और त्रिभुज बनाने का मतलब उसी त्रिभुज को बनाएगा, एकदम सेम टू सेम वही त्रिभुज। देखिए यहाँ पे बी है तो बी कीजिए, ए है तो ए कीजिए, सी है तो सी कर लीजिए, ठीक है, बन गया। अब देखिए यहाँ पे एक लिखा है तो एक कीजिए, यहाँ पे एक लिखा है तो एक कर लीजिए, यहाँ कड़ी दो लिखा है तो कड़ी दो कर लीजिए। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे नब्बे अंश है, आपसे पूछ रहा है क्या कि टेन सी, अब मतलब कोण कौन सा लेना है आपको सी, तो जो सी है तो इसको आप क्या कर लेंगे इस तरह घेर लीजिएगा, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स इसके हिसाब से क्या होगा आपका, लंब लिखिए, कर्ण लिख लीजिए, यहाँ पे क्या लिखेंगे आधार लिखेंगे, ठीक है। देखिए लंब नब जो कोण रहा था उसके सामने वाला भुजा लंब होता है, तो आपका लंब हुआ एक, कर्ण कितना हो जाएगा इसके सामने वाला भुजा कर्ण में दो, आधार कितना होगा जिसपे ये कोण बना, मतलब जिसपे ये कोण बना है तो कितना एक है तो एक लिख लीजिए। अब आपसे पूछा क्या है टेन सी, टेन सी बराबर फार्मूला लिख लीजिए। देखिए टेन सी बराबर फार्मूला क्या होगा आपका, टेन सी बराबर फार्मूला होगा लंब बटा के आधार, देखिए लंब का मान दिया है एक और आधार भी कितना दिया है एक, और यही क्या हो जाएगा आपका आंसर हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो देखिए आपको ये सवाल समझ में आ गया होगा। अब चलिए अगले नंबर के सवाल को हल करते हैं। देखिए फ्रेंड्स आपका छठा नंबर का सवाल है, त्रिभुज पी क्यू आर में कोण क्यू समकोण है, यदि पी क्यू बराबर चार सेंटीमीटर, क्यू आर बराबर तीन सेंटीमीटर, पी आर बराबर पाँच सेंटीमीटर, तो कास पी, टेन पी तथा कास आर के मान ज्ञात कीजिए। ठीक है, जैसा ऊपर सवाल लगा एकदम सेम टू सेम उसी प्रकार है। देखिए फ्रेंड्स इसको कैसे लगाएंगे, यहाँ पे आप क्या कीजिएगा कि समकोण त्रिभुज बना लीजिए। ठीक है, समकोण त्रिभुज आप बना लीजिए। यहाँ पे देखिए क्यू समकोण है तो यहाँ पे क्यू नाम दीजिएगा। इसके अलावा आप क्या कीजिएगा, पी और आर लिख लीजिएगा। ये देखिए आपका समकोण मतलब नब्बे अंश का है। ठीक है, इतना बना लिए। अब देखिए फ्रेंड्स आपको क्या कह रहा है, पी ने यानी पी जब कोण कर रहा है तो इसको पी ले लीजिए। पहले इसका नाम लिख लेते हैं, पी क्यू बराबर कितना दिया है, पी क्यू बराबर चार है तो यहाँ पी क्यू बराबर हुआ चार सेंटीमीटर है तो सेंटीमीटर आप लिख लीजिए। क्यू आर बराबर तीन है, देखिए क्यू आर ये है तीन है, तीन सेंटीमीटर में है तो तीन सेंटीमीटर लिख लीजिए। फिर इसके बाद पी आर का मान कितना दिया है पाँच, तो पाँच है तो पाँच सेंटीमीटर कर लीजिए। हो गया। अब देखिए इस कोण के अकॉर्डिंग लिख लीजिए लंब आधार कर्ण क्या है, तो देखिए आपका लंब आधार और क्या लिखेंगे कर्ण, सभी भुजा को लिख लीजिए। देखिए लंब क्या होगा आपका, इसके सामने वाला भुजा लंब हो जाएगा तीन सेंटीमीटर, कामा आधार कितना होगा जिसपे ये बना है कोण चार सेंटीमीटर। अब तक तो आप सभी को फ्रेंड्स समझ में आ गया होगा। ठीक है, कर्ण कितना है, कर्ण देखिए नब्बे अंश के सामने की भुजा क्या होगा, कर्ण होगा, यानी पाँच सेंटीमीटर हो गया। सभी भुजा लिख लिए। अब पूछ क्या रहा है, देखिए यहाँ पे पूछ रहा है आपसे कास पी, तो यहाँ पे लिखिए कास पी। ठीक है, अब इसका फार्मूला क्या होता है, कास पी बराबर, जब फार्मूला देखेंगे तो आपका होगा आधार बटा गए कर्ण। ठीक है, आधार का मान कितना है, आधार का मान चार है तो चार कीजिए, कर्ण का मान पाँच है तो पाँच कर लीजिए और ये आंसर हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पर टेन पी पूछ रहा है तो यहाँ पे लिखिए टेन पी, टेन पी हो गया। अब इसका फार्मूला टेन पी का क्या होता है, लंब बटा के आधार, लंब बटा के आधार की है, लंब का मान कितना है आपका, लंब का देखेंगे तो तीन है और आधार देखेंगे तो चार है, और यही क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। ठीक है, अब देखिए फ्रेंड्स आपसे पूछ रहे हैं कास आर, तो यहाँ पे कोण बदल गया आपका ना, जब कोण बने बदलेगा तो एक त्रिभुज बनाएंगे। देखिए इसी त्रिभुज को बनाइए, बना लेते हैं।
देखिए यहाँ पे क्यू लिखा है, क्यू कर लीजिए, पी है तो पी कर लीजिए, आर है तो आर कर लीजिए, ठीक है। यहाँ पे क्या है, तीन सेंटीमीटर, तीन सेंटीमीटर कीजिए। यहाँ पे चार सेंटीमीटर है तो चार सेंटीमीटर कीजिए। यहाँ पे पाँच सेंटीमीटर है तो पाँच सेंटीमीटर कर लीजिए, हो गया। अब देखिए यहाँ पे क्या है, कोण देख लीजिए, एक बार और दिखा देते हैं कोण आपको। तो कोण क्या है आपका, आर है। अब आर वालों की इस तरह घेर लीजिएगा। अब देखिए यहाँ पे आपका क्या हो जाएगा, लंब, ठीक है, थोड़ा दूसरे पेन से लिख देते हैं। लंब हुआ, आधार हुआ, और यहाँ पे क्या हो जाएगा आपका, कर्ण होगा, ठीक। सभी लिख लीजिए। मान लिखिए कितना है, लंब कितना हुआ, इसके सामने वाला भुजा लंब हुआ, यानी लंब आपका चार सेंटीमीटर हो गया। आधार कितना हुआ, जब आधार देखेंगे तो इस पे ये बना है तीन, तो तीन सेंटीमीटर हो जाएगा। और नब्बे अंश के सामने वाला भुजा क्या होता है, नब्बे अंश के सामने भुजा कर्ण होता है, कर्ण क्या हुआ, पाँच सेंटीमीटर। आपसे पूछ क्या रहा है, देखिए पूछा है कास आर का मान, तो यहाँ पे लिखिए कास आर. कास आर बराबर फार्मूला क्या होता है, आधार बटा के कर्ण। आधार कितना है आपका, देख लीजिए यहाँ पे आधार तीन है तो तीन कीजिए, और कर्ण कितना है पाँच है तो पाँच कर लीजिए, और यही क्या हो जाएगा फ्रेंड्स, आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ तक आप सभी को, ठीक है, छः क्वेश्चन कराए हैं। अब इसके आगे आपको कुछ समय के बाद इसका पार्ट टू नेक्स्ट वीडियो जो होता है फ्रेंड्स, नेक्स्ट वीडियो अपलोड कर देंगे, ठीक है। इसके आगे देखिए पाँच के बाद छः, छः से लेके आपको आगे सवाल इसका नेक्स्ट वीडियो जल्द ही अपलोड करेंगे, ठीक है फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और कमेंट बॉक्स में ये भी लिखें कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। फ्रेंड्स यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, ठीक है। तो फ्रेंड्स चलिए वीडियो यहाँ पे समाप्त करते हैं। Thanks for watching.